AsslamuAlikum. आज हम बनाने वाले हैं एकदम इजी तरीके से, बिल्कुल ऐसे जैसे पंजाबी लोग बनाते हैं वैसे ही हम बनाएंगे rajma. और इसको बनाने के लिए हम बहुत ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन एकदम पंजाबी स्टाइल में बनाएंगे। मैंने इसको अपने एक पंजाबी दोस्त से सीखा है और बहुत ही ये जो है टेस्टी बनता है, बहुत यमी बनता है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम rajma को अच्छी तरह से धो लेंगे। दो कप rajma है ये, और उसको रात भर के लिए भिगो देंगे या पाँच से छः घंटे के लिए भी आप भिगो सकते हैं। फिर जब ये फूल जाएगा अच्छी तरह तो हम इसको कुकर में डाल देंगे और पानी डालेंगे। फिर पानी जितना rajma है उससे थोड़ा सा ऊपर तक होना चाहिए, तो पानी हम इसमें डाल देते हैं। फिर हम डालेंगे इसमें नमक करीब एक चम्मच। नमक हम इसलिए अभी डाल रहे हैं जिससे हम rajma को उबालें तो अंदर तक नमक पहुंच जाए, इसलिए हम अभी इसमें नमक डालें। दो चुटकी डालेंगे बेकिंग सोडा और फिर गैस पे रख देंगे हम कुकर को ढक्कन लगाकर। आँच को मीडियम कर देंगे। अब हम ले लेंगे प्याज करीब छः से सात मीडियम साइज़ का, और उसको हम एकदम बारीक बारीक काटेंगे। अगर आपके पास चॉपर है तो आप उसमें चॉप कर सकते हैं एकदम, या तो चाहे चाकू से एकदम बारीक बारीक काट सकते हैं। और हम इसको पीस नहीं रहे हैं तो हम इसको इसलिए इस तरह से चॉप कर रहे हैं। एकदम बारीक बारीक हमको इसको काटना है। आप चाहे चाकू से कर लीजिए या तो फिर इस तरह से कर सकते हैं। प्याज को हम रख देते हैं एक साइड। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसको गैस पे चढ़ा देंगे। जब उसका पानी जल जाएगा तो हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल में ये बहुत ही अच्छा बनता है, तो इसलिए सरसों का तेल आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं आप उसमें बना सकते हैं। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा। तो जब ज़ीरा चटकने लगेगा, ज़ीरा हो जाएगा, तो हम इसमें डाल देंगे प्याज जो हमने अभी चॉप करके रखा था उसको डाल देंगे। तो पहले हम इसमें प्याज डाल लेते हैं। प्याज डालने के बाद हम इसको खूब अच्छी तरह से भून लेंगे। तो इसको लगातार चलाते हुए हमको भूनना है, नहीं तो ये जल जाएगा। तो करीब तीन से चार मिनट लग जाएगा इसको फ्राई करने में। तो जब ये फ्राई हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो एक चम्मच हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और डाल के इसको भून लेते हैं। खूब अच्छी तरह से हमको इसको भूनना है, इसका महक बिल्कुल चला जाए। अब हम तीन से चार ले लेंगे टमाटर और उसको जो है मिक्सी के जार में डालेंगे और एकदम बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बना के हम मसाले में डाल देंगे। तो इसको एकदम बारीक सा पीसना है और फिर हम इसमें डाल देंगे मसाले में। डाल के थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। भूनने के बाद फिर हम इसमें जो है कुछ और मसाले डालेंगे। तो पहले हम इसको थोड़ी देर से भून लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर थोड़ा सा डालेंगे, आधा चम्मच। और फिर हम डालेंगे इसमें मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हमने इसमें मिर्ची पाउडर डाला है। एक चम्मच डाल देंगे इसमें धनिया पाउडर।
और धनिया पाउडर डालने के बाद हम इसमें नमक डालेंगे। नमक तो हमने पहले भी डाला था rajma उबालते हुए और अभी भी डाल रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा बैलेंस बराबर करके हम इसमें डालेंगे। बाद में चेक कर लेंगे कि नमक कितना है, बराबर है कि नहीं है, इसलिए थोड़ा सा नमक डालेंगे। और फिर हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, करीब एक चम्मच भर के डाल के फिर हम इसको भून लेंगे। आँच को कर देंगे मीडियम, और मीडियम आँच करके इसको हम जो है थोड़ी थोड़ी देर पे चेक करते रहेंगे कि ये जो है तेल इसका अलग हो गया है कि नहीं। जब तेल इसका अलग हो जाएगा तब तक हमको इसको भूनना है। तो इसमें तेल अलग हो गया है और अब इसमें हम डाल देंगे rajma जो हमने उबाल के रखा है। पहले एक बार हम उसको चेक कर लेते हैं कि वो कितना हुआ है कितना नहीं हुआ है। तो पहले हम इसमें पानी डाल देते हैं। तो पानी तो करीब दो कप डाल देंगे, डाल के इसको मिला लेंगे। ये इसमें उबाल आता रहेगा, लेकिन हम पहले हम rajma चेक कर लेते हैं कि राज, जो rajma है वो गला है कि नहीं। तो देखिए ये rajma खूब अच्छी तरह से गल चुका है। अब हम इसको डाल देंगे मसाले में। मसाले में डाल देंगे जो हमने masala तैयार किया है rajma के लिए, उसमें डाल के इसको मिला लेंगे। अब हम एक चम्मच लेंगे और उसको ऐसे थोड़ा सा मैश कर देंगे। इससे करने से ये जो है, जो rajma है वो गाढ़ा हो जाता है। अब हम ऊपर से डालेंगे आधा चम्मच गरम masala पाउडर, डाल के इसको मिला लेंगे और मिलाकर हम इसको बंद करके रख देंगे। आँच को मीडियम कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसको उबालेंगे। उबालने के बाद हम ऊपर से डालेंगे कसूरी मेथी, तो थोड़ा सा ले लेंगे और उसको हाथों से क्रश कर लेंगे और फिर ऊपर से डाल देंगे और फिर थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे। दो से तीन मिनट लगेगा इसको पकाने में। जब ये पक जाएगा तो फिर हम इसको एक बार चेक कर लेंगे, नमक अगर सही है तो हम आँच को कर देंगे एकदम धीमा और उसको बंद कर देंगे, ढक्कन लगा देंगे थोड़ी देर पकने के लिए। और फिर हम खोल के देखेंगे। लास्ट में हमको थोड़ा सा ले लेना है चाट masala, करीब एक चम्मच बस चाट masala लेके ऊपर से हम डालेंगे, डाल के फिर इसको मिलाएंगे। तो ये हो चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच चाट masala ले लेते हैं और डाल देते हैं। डालने के बाद इसको मिला देंगे। एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे इसको। बहुत ही चटपटा, बहुत ही अच्छा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इसको एक बार बनाएंगे, आपको बहुत पसंद आएगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और ये rajma आप ज़रूर बना के टेस्ट करिएगा। बहुत कम मेहनत लगती है लेकिन इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो फिर आप इस तरह ज़रूर बनाएं। मिलती हूँ मैं इंशाअल्लाह अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप इसको बना के खा के आप जो है एंजॉय कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।